हेलो दोस्तों, कूलर में पानी भरना एक आम समस्या है। आप रोज़ पानी भर भर के परेशान हो जाते हैं और सुबह होते होते पानी ख़त्म भी हो जाता है। तो इन सब समस्याओं के लिए हमारे पास है एक और निंजा टेक्निक। बहुत ही सस्ता और बहुत ही इफ़ेक्टिव ये टेक्निक है। इसमें हमको करना है कि अपने टंकी में एक फ्लोट ball valve लगा लेना है और पाइप से पानी को हमेशा चालू करके रख देना है। तो देखते हैं इसके लिए क्या-क्या सामान की ज़रूरत हमको पड़ेगी। तो इसके लिए हमको चाहिए एक फ्लोट वाल्व, एक जीआई निप्पल, एक होज निप्पल, गैस्केट धागा और एक लंबा पाइप। पाइप आप उतना लंबा लें जहाँ से आपका नल जो है वो नज़दीक हो। ये वाल्व मैंने ऑप्शनल लगाया है, ये ज़रूरी नहीं है कि आप लगाएं। तो देखिए पाइप को मैंने ऐसे काजू क्लिप से एक्सटेंड करके कूलर तक सप्लाई जोड़ दिया है। टंकी में आपको छेद कर लेना है। देखिए पानी अभी चालू है। टंकी भरने से बॉल ऊपर उठेगा और वाल्व बंद हो जाएगा और पानी कम होने से बाल नीचे जाएगा, जिससे पानी अपने आप टंकी में भरना शुरू हो जाएगा। तो इसमें आपको ये सिस्टम लगाने से आपको पानी भरने का हेडेक बिल्कुल नहीं रहेगा, पानी भरने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। ये देखिए इस वाल्व को मैंने एक्स्ट्रा लगाया है ताकि नल जो है एक और सेपरेट रहे किसी और काम के लिए। इस पूरे सिस्टम में आपको लगभग 400 से 500 रुपये का खर्च पड़ेगा। ये रहा मेरा डक्टिंग कूलर। तो आप भी ये टेक्निक यूज़ करके पानी भरने के हेडेक से मुक्ति पा सकते हैं। Bye bye.